हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। हमारे इस वीडियो का जो टॉपिक है साथियों, वह है कि आपको ITI करना अच्छा रहेगा, polytechnic या BTech, आपको क्या करना चाहिए। तो हालांकि हम हमारे चैनल के माध्यम से आपको ITI की क्लासेस मिलती रहेगी साथियों। हमारा polytechnic भी कंप्लीट है, ITI भी कंप्लीट है और BTech का एडमिशन अभी चल रहा है। तो इसीलिए हम इन तीनों के बारे में बताएंगे और बहुत ही मेहनत से ये वीडियो बनाई जा रही है क्योंकि बहुत सारी जानकारी हमें बटोरनी पड़ी इस वीडियो के लिए। तो प्लीज़ इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमसे जुड़े रहें। तो आइए हम देखते हैं। सबसे पहले साथियों, अगर आप पास होते हैं BTech में तो आपको जो सर्टिफिकेट मिलेगा वह डिग्री के रूप में मिलेगा। Polytechnic पास करने के बाद आपको diploma मिलता है, ITI पास करने के बाद आपको सर्टिफिकेट मिलता है। BTech आपका चार वर्ष का भी होता है, तीन वर्ष का होता है। चार वर्ष का क्या होता है? चार वर्ष का होता है अगर आप inter के बाद एडमिशन ले रहे हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है अगर आपको inter में, तब आपका चार साल का पड़ जाता है। अगर आप polytechnic करके कर रहे हैं साथियों तो आपका तीन साल का BTech पड़ जाता है, लेटरल एंट्री में एडमिशन मिलता है। उसके बाद polytechnic की बात करें साथियों, polytechnic जो है साथियों, polytechnic में भी आपका तीन वर्ष का भी हो जाता है और दो वर्ष का। तीन वर्ष का साथियों अगर आप हाई स्कूल बेस से एडमिशन ले रहे हैं तो तीन वर्ष का होगा। अगर आप जो है ITI से एडमिशन ले रहे हैं, ITI करने के बाद, तो भी आपका दो साल का पड़ेगा। अगर आप inter में आपका फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है तब भी आपकी polytechnic जो है दो साल की पड़ेगी। केवल अगर आप हाई स्कूल से एडमिशन लेके कर रहे हैं तो आपको तीन साल का जो है polytechnic करना पड़ेगा। उसके बाद ITI में अगर हम बात करें साथियों, ITI में आपको दो साल का भी कोर्स होता है, कुछ कोर्स एक साल के भी होते हैं और कुछ कोर्स ऐसे होते हैं साथियों जो कि सिक्स मंथ के भी होते हैं। अब आइए हम आगे बात करते हैं आप क्या योग्यता होनी चाहिए। तो साथियों आपको BTech करने के लिए योग्यता जो होनी चाहिए, inter पास होनी चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के साथ, और BTech के लिए आपको diploma भी पास होना चाहिए ताकि लेटरल एंट्री से एडमिशन मिल सके। Polytechnic के लिए साथियों आपके पास ITI होनी चाहिए या हाई स्कूल होना चाहिए साइंस मतलब विज्ञान वर्ग से। उसके बाद साथियों अगर आप बात करें ITI में, तो ITI में ये आठ के बेच से भी होता है, दस से भी होता है, बारह से भी होता है, तो ज़्यादातर लोग दस से करते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें साथियों क्या फीस जो है क्या क्या लगती है पर ईयर की, तो BTech करने के लिए आपको पर ईयर की जो फीस लगती है वन लाख से टू लाख फीस लगती है। Polytechnic करने के लिए साथियों दस हज़ार से जो है दस हज़ार से पचास हज़ार तक जो है लगता है और polytechnic करने के लिए पर ईयर का। उसके बाद ITI के लिए हम आपको बता दें साथियों, गवर्नमेंट और प्राइवेट में सबके अलग अलग होते हैं, गवर्नमेंट में कम होते हैं, प्राइवेट में ज़्यादा फीस होती है। ITI में जो है आपका पाँच हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार तक पड़ता है। उसके बाद हम आपको बता दें आपको क्या जो वरीयता दी जाएगी, आपको क्या कि कौन सी पोस्ट मिलती है। तो अगर आप BTech करते हैं तो आपको इंजीनियर की पोस्ट मिलती है एज ए इंजीनियर। अगर आप polytechnic करते हैं तो आपको जूनियर इंजीनियर। अगर आप ITI करते हैं तो आपको वर्कर मिलता है। आप कहीं भी कंपनी में जाएंगे तो वर्कर के रूप में जाएंगे। अगर आप polytechnic करके जाएंगे जूनियर इंजीनियर, अगर आप BTech करके जाएंगे तो आपको इंजीनियर की पोस्ट मिलती है।
उसके बाद अब आते हैं सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक कि सैलरी आपकी क्या रहेगी। तो साथियों सैलरी की अगर हम बात करें तो आपको जो सैलरी मिलेगी BTech करने के बाद पच्चीस से पचास हज़ार तक मिलेगी। उसके बाद polytechnic करने के बाद पंद्रह से पच्चीस हज़ार तक मिलेगी। उसके बाद आपका ITI से दस से पच्चीस हज़ार तक बहुत मैक्सिमम मिल पाती है। अगर आपका कहीं गवर्नमेंट सेक्टर में हो गया अच्छी पोस्ट पे तो आपको पच्चीस से ज़्यादा मिल सकती है, नहीं तो पच्चीस से कम ही मिलती है। तो इसके बाद आइए हम आगे जान लेते हैं। तो अब हम बात करेंगे कि ग्रोथ में क्या है, किस प्रकार से ग्रोथ होता है उसके बारे में जान लेते हैं। अगर आप BTech करते हैं साथियों तो आपका जो ग्रोथ होगा वह हाई ग्रोथ होगा, आपकी जो ग्रोथ होगी, सैलरी बढ़ेगी, वो ज़्यादा बढ़ेगी। अगर polytechnic करे हैं तो आपका जो है एवरेज एवरेज जो एक प्रकार से ग्रोथ होगा। उसके बाद अगर आप ITI से हैं तो आपका जो ग्रोथ होगा वो बहुत ही कम होगा। उसके बाद अगर आप BTech कर रहे हैं, BTech के बाद आप क्या कर सकते हैं, तो BTech के साथ आप BTech के बाद आप एमटेक कर सकते हैं, एमई कर सकते हैं। polytechnic के बाद आप BTech कर सकते हैं और बीई कर सकते हैं। ITI के बाद आप polytechnic कर सकते हैं या सीटीआई कर सकते हैं। सीटीआई जो होता है साथियों टीचर के क्षेत्र में होता है। तो इस प्रकार के कोर्स आप कर सकते हैं। ये सारे बेनिफिट थी साथियों। तो अब हमारे तरफ से आपको क्या करना चाहिए अब इसके बारे में अगर हम बात करें साथियों तो अगर आपकी पारिवारिक स्थिति सही है तो आपको इंटर करके सीधे BTech करना चाहिए। अगर आप एवरेज मीडियम परिवार फैमिली से हैं तो आपको सीधे polytechnic करनी चाहिए Government ITI Government polytechnic से। अगर आप बहुत लोअर फैमिली से हैं तो आपको साथियों ITI करना चाहिए। और इन सबको करने के बाद आपको क्या करना चाहिए इसके इसके लिए मैंने वीडियो बना रखा है, आप चाहे तो इसे देख सकते हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उसे भी अच्छा लगे। फिर मिलेंगे हम अगली वीडियो।